नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक, आप देख रहे हैं Abhishekp news. Paytm crash कैसे हुआ, हम आपको आज बताएंगे पेटीएम क्रैश कैसे हुआ। पेटीएम में बहुत बड़ा लेक था जो कि आपको पता चलेगा तो आप भी हैरान हो जाएंगे। Paytm payment bank, Paytm एक अपने आप में बैंक था जो कि हमारा जो बैंक होता है, जैसे बहुत सारे बैंक हैं, H D F C, I C I, ऐसे ही एक वो अपने आप में बैंक था। फुल्ली बैंक नहीं था, वो एक पेमेंट लेन देन का बैंक था, एक छोटा बैंक था जो कि वो आज के डेट में स्कैम में क्यों आया, जो कि उसे फ्रॉड क्यों कहा गया। पेटीएम अपने डाटा को सिक्योर नहीं रखता था, जो कि आरबीआई की तरफ से जो नोटिस आई है उसमें पेटीएम को फुल्ली दोनों तरीके से बताया गया है कि आप डाटा को सिक्योर नहीं रखते हो, क्योंकि उनका ऑडिटर खुद रिपोर्ट किया है कि उनका जो सर्वर था वो पेटीएम का, Paytm पेमेंट बैंक का सर्वर और यूपीआई का सर्वर दोनों एक ही था। जो कि बहुत सारे आपने देखा होगा व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम गूगल से नंबर निकाल के विदेशी नंबरों से लॉगिन कर लेते हैं। ऐसी चीज़ों को लेके पेटीएम में के वॉलेट को एक्टिवेट किया जाता है और बाहर से बहुत सारे लोगों से फ्रॉड तरीके से पैसा इकट्ठा किया जाता है और हम दुकानों पे जाके अंकल जी आपको हम पेमेंट कर देते हैं, आप मुझे कैश दे दोगे, ऐसे करके पेमेंट लेन देन हो रहा था, जो कि पेटीएम को कानों कान खबर नहीं था। पेटीएम के पास कोई हिस्ट्री, कोई डाटा ऐसा नहीं था, जो कि इन चीज़ों पे पेटीएम को कानों कान खबर नहीं चला कि क्या हमारे साथ ऐसा कुछ हो रहा है। अगर खबर होती तो वो बीच में ही रोक देता, जो कि आरबीआई ने दो बार इस पे ऑलरेडी प्लांटेज डाल रखे थे। एक करोड़ का पहला था, दूसरा था 5.6 करोड़ का। आप इस बात को जानकर हैरान हो जाएंगे कि कम से कम 30 करोड़ लोगों का अकाउंट पेटीएम में था, जो कि एक्टिवेट, जो कि चालू हालत में जहां से पेमेंट लेन देन हो रहा था वो था कम से कम 7 से 8 करोड़, बाकी सारे डेड अकाउंट थे। आपको पता नहीं है कि शायद आपने भी कभी केवाईसी कराई हो और आपका भी एक पेटीएम पेमेंट बैंक में अकाउंट हो। किसी भी बंदे को ज़्यादा पता नहीं चलता था, क्योंकि पेटीएम ने एक बहुत बड़ा दुकानों पे चला रखा था कि एक अकाउंट खोलो पचास रुपये पाओ, और दिन भर लोग केवाईसी ही कर रहे थे। वॉलेट चालू करा लीजिए, अकाउंट खुलवा लीजिए, एटीएम कार्ड ले लीजिए, जीरो पेमेंट बैंक है, ये है वो है करके, और सभी का खुल गया। किसी को नहीं पता है कि हमारा पेटीएम पेमेंट बैंक में खाता है। ज़्यादा से ज़्यादा डेड अकाउंट हैं जो कि आपको पता खुद नहीं होगा। आप एक बार अभी भी 29 तारीख आने में भी 2-4 दिन हैं, चेक कर लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि आपका भी उसमें, उसमें अकाउंट हो और कुछ पैसे पड़े हों। वैसे अभी हम पैसे निकाल सकते हैं पेटीएम से, हम पैसे अपने बाहर निकाल सकते हैं, बट हम रिसीव नहीं कर सकते हैं क्योंकि 29 तारीख के बाद से पेमेंट रिसीव नहीं होगा। ओनली हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपका कोई फ़ोन, कोई ईएमआई, कोई लोन कुछ भी चल रहा है तो उसको दूसरे अकाउंट से एक्टिवेट करा दीजिए, नहीं तो आपका सारा किस्त, सारी ईएमआई।
इंस्टॉलमेंट सारी बाउंस हो जाएंगी एंड आपका बहुत ज़्यादा प्लेंटीज एंड सिविल दोनों ख़राब हो जाएगा। तो हमारे हिसाब से आपको ये अलग अकाउंट में कर देना चाहिए उनतीस तारीख से पहले, क्योंकि उनतीस तारीख के बाद सब ठप हो जाएगा। अगर पैसा आपको डालना भी है कि paytm पेमेंट बैंक से ही जाए तो उनतीस तारीख से पहले आप अपना खाता मेंटेन कर लीजिए जितने की ईएमआई जानी है। अगर खाता मेंटेन नहीं होता है तो कल को आप फंस सकते हो। जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक कमेंट कीजिएगा, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।